नमस्कार, Panchjanya में आप सभी का स्वागत है। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार ने विधानसभा से उस विधेयक को पारित करा लिया जिसमें मंदिरों से कर वसूलने का प्रावधान है। हालांकि विधान परिषद में वो विधेयक लटक गया, यानी फिलहाल कर्नाटक सरकार मंदिरों से कर वसूल नहीं कर पाएगी। लेकिन जो हुआ उससे सरकार की मंशा पर तो सवाल उठता ही है। आखिर मंदिरों से ही कर लेने की सोच कहां से और क्यों आई? ऐसा लगता है कि कुछ लोगों ने मंदिर को दुधारू गाय मान लिया है। शायद ऐसे लोगों ने ही टेम्पल इकोनॉमी ऐसे शब्दों को गढ़ा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद से ही अल जजीरा से लेकर गार्जियन तक टेम्पल इकोनॉमी के बारे में लिखा जा रहा है। दरअसल टेम्पल इकोनॉमी ये हमारा चिंतन नहीं है, ये बात उससे कहीं गहरी और उससे आगे की बात है। मंदिर मन की शांति के लिए होते हैं और धन की शांति यानी उसके प्रबंधन के लिए भी। यही हमारी सोच है, क्योंकि ये जो संस्कृति है हमारी, इस संस्कृति में लक्ष्मी को चंचला यानी सदा गतिमान कहा गया है, इसलिए इसका प्रबंधन आवश्यक है। हमारे देश में मंदिर लक्ष्मी को विकसाने और हाशिए के वर्गों तक पोषण और पैसा कौड़ी पहुंचाने वाली एक महत्वपूर्ण आर्थिक संरचना के तौर पर रहे हैं। मिनेसोटा विश्वविद्यालय के बर्टन स्टीन ने 1960 में एक शोध किया था, the economic function of a medieval South Indian temple, इस नाम से यह शोध किया गया था। इसमें उन्होंने लिखा है कि तीर्थ के साथ साथ आर्थिक संरचनाओं का विकास और बहुत से क्षेत्रों को बहुत मजबूत कर देना, यह भी मंदिरों के चलते ही भारत में हुआ है। निश्चित ही मंदिर हमारे लिए आस्था का केंद्र हैं और रहेंगे। मंदिरों के कारण ही लोग तीर्थ जाते हैं, भ्रमण करते हैं। मत भूलिए, ये जो सब चक्र चलता है, इससे समाज के बीच धन का, पैसे का लगातार प्रवाह होता है, गति बनी रहती है, समृद्धि आती है। ये हमारे बुजुर्गों और पुरखों के अनुभवजन्य शोध से उपजा गहन विचार है। बहुत गहरा अनुभव इसके पीछे है। और अगर आप उदाहरण देखें तो चोल राजवंश को याद कीजिए। चोल राजवंश की समृद्धि का केंद्र कहां था? मंदिर। तंजावुर में बृहदीश्वर मंदिर और गंगईकोंडा के चोलपुरम मंदिर क्या थे? ये सिर्फ धार्मिक केंद्र नहीं थे, बल्कि अर्थव्यवस्था में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। ये मंदिर उस समय के प्रमुख किंतु उदार भूस्वामी के रूप में गोचर भूमि यानी पशुओं को चराने वाली भूमि और उसके साथ साथ औषधीय उपज यानी दवाएं उपजाने के एक सहज केंद्र थे, जहां पर लोगों की एक्सेस थी, पहुंच थी और संसाधनों के सामाजिक प्रबंधन का काम भी इस तरह से इन मंदिरों के माध्यम से होता था।
इन मंदिरों को राजाओं और जो समाज की विभूतियां थीं, जो महानुभाव थे, उनसे बड़ी मात्रा में विशाल भूमि अनुदान के रूप में, दान के रूप में प्राप्त होती थी। इससे प्राप्त आय का जो उपयोग करते थे मंदिर, जो आमदनी होती थी, वो मंदिरों के रखरखाव और विभिन्न धार्मिक तथा सामाजिक गतिविधियों में होती थी। और ये जो गतिविधियां थीं उसमें राजा के निर्देशों पर किसानों से अनाज खरीदे जाने का काम भी शामिल था, ऐसा इतिहास में लिखा मिलता है। जड़ चेतन दोनों में प्रवाह बनाने का काम, पैसे के प्रबंधन का काम, अर्थव्यवस्था को सुचारू बनाने का काम, ये सारा काम भारत में बहुत पुराने समय से मंदिरों को केंद्र में रखकर होता रहा है। और ये बात एक पक्षीय नहीं थी, जितना बताया उतना ही नहीं। शिक्षा की बात करें तो काशी, तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, भोजशाला, ओदंतपुरी, मिथिला, प्रयाग, अयोध्या, यानी जहां जहां मंदिर रहे वो स्थान ज्ञान और अध्ययन का भी केंद्र रहे। वहां शास्त्र भी रहे, शास्त्रार्थ भी हुआ, यानी ज्ञान का परिमार्जन, उसकी परंपरा भी विकसित हुई। इसके साथ ही आप चार महावाक्य और चार मठों की स्थापना को जरा देखें। जगन्नाथपुरी, बद्रिकाश्रम, श्रृंगेरी, द्वारिका, ये चार मठ चार दिशाओं से भारत में दार्शनिक ज्ञान के साथ साथ भौतिक विषयों की समझ बढ़ाने वाली एक संरचना, एक श्रृंखला का निर्माण करते हुए दिखाई देते हैं। अर्थ यानी वित्त के बंटवारे के लिए मैं यानी व्यक्ति और तू यानी दूसरा व्यक्ति, उसके बीच का भेद, अंतर मिटाने का ये काम जो था मंदिरों से हुआ। ये पहल मठ मंदिरों के प्रांगणों में ही पल्लवित हुई है। आप चार महावाक्यों को देखिए। चार महावाक्यों में अहम ब्रह्मास्मि अर्थात मैं ब्रह्म हूं, ये यजुर्वेद का वाक्य है। तत्वमसि अर्थात वो ब्रह्म तू ही है, ये सामवेद का वाक्य है। अयम आत्मा ब्रह्म अर्थात ये आत्मा ही ब्रह्म है, ये अथर्ववेद का वाक्य है। प्रज्ञानम ब्रह्म अर्थात वो प्रज्ञान ही ब्रह्म है, ये ऋग्वेद का महावाक्य है। चार मठ, वेदों की परंपरा और इस तरह के वाक्य है। दृष्टि संकुचित नहीं करते, व्यक्ति को सिर्फ भौतिक पदार्थों से नहीं जोड़ते, उसकी दार्शनिक चिंतन की गति इतनी बढ़ा देते हैं कि अंतर मिट जाता है। इसलिए वित्त का लेन देन, आर्थिक व्यवहार, उसमें जड़ता, शुष्कता नहीं आती। ये काम भी मंदिरों में हुआ। हर पदार्थ से जुड़ाव, जड़ चेतन सबकी चिंता, केवल मैं यानी अपना परिवार और गांठ का पैसा नहीं, बल्कि सब में ब्रह्म देखना, मंदिरों की छाया में पली हुई ये परंपरा है।
पुराने समय में दार्शनिक विषयों के साथ भौतिक विषयों में कैसे उन्नति की जाए और कैसे एक विषय के साथ दूसरे विषय में पारंगत हुआ जाए, ये काम भी मंदिरों की छत्र छाया में ही होता रहा। गुरुकुल, छात्रावास और ज्ञान की अलग-अलग परंपराएं इन्हीं मंदिरों में, इन्हीं आंगनों में पोषित हुई हैं। आपदा या संकट के समय भी मंदिरों की एक विशेष भूमिका भारतीय समाज में देखने में मिलती है। संकट के समय मंदिर की शरण में जाने के अनेक उदाहरण इतिहास में आपको दिखाई देते हैं। जरासंध से युद्ध के समय जब भगवान श्री कृष्ण रणभूमि छोड़कर चले गए तो गए कहाँ? उन्हें रणछोड़ नाम मिला तो वो गए कहाँ? वो गए गया जी, जहां जरासंध की गुफाएं हैं, यानी वो तीर्थ की शरण में थे। चोल वंश के राजा राजेंद्र चोल जब युद्ध में हार गए तो कहाँ गए? तमिलनाडु में स्थित भगवान नटराज के चिदम्बरम मंदिर की शरण में। अलाउद्दीन खिलजी मलिक काफूर ने जब दक्कन पर आक्रमण किया तो वहां के राजा पंढरपुर विठोबा की शरण में गए। शिवाजी महाराज जब प्रार्थना करते हैं कि दोबारा इस समाज को खड़ा करना है तो वो तुलजा भवानी के मंदिर में जाते हैं। ऐसे ही जब देश में अकाल, बाढ़ या अन्य कोई प्राकृतिक आपदा आई, आक्रमण हुआ, तब मंदिरों ने लोगों को संभाला, उनके लिए अपने भंडार के द्वार खोल दिए। जगन्नाथपुरी के बारे में ऐसे कई ऐतिहासिक साक्ष्य हैं। ऐसा इसलिए भी क्योंकि मंदिरों के पास अक्षय खाद्यान्न और अन्न के विशाल भंडार होते थे। वो विशाल भंडार जो आवश्यकता के समय लोगों की सहायता के लिए प्रयोग किए जाते थे। हाल के वर्षों में सबसे बड़ी आपदा कोरोना के रूप में आई, तब मंदिरों की क्या भूमिका रही, जरा देखें। इस दौरान दिल्ली के झंडे वाला देवी मंदिर का उदाहरण लें। इस अकेले मंदिर ने लंबे समय तक असंख्य लोगों को भोजन भेजा। अक्षय पात्र इसी तरह की एक अन्य गतिविधि थी। देश में अन्य बहुत सारे मंदिरों ने लगातार बिना किसी प्रचार परोपकार के काम लगातार किए हैं। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया प्रख्यात समाजवादी चिंतक थे। उनका एक निबंध है राम, कृष्ण और शिव। इस निबंध के माध्यम से वो राष्ट्रीय एकत्व की बात करते हैं और राम, कृष्ण और शिव के प्रतीक कैसे इस देश को जोड़ते हैं, ये बात वो बताते हैं। इसी तरह आप देखिए, तमिलनाडु में अपर्णा या कहिए माँ गौरा का एक मंदिर है। अपर्णा गौरा जी का ही एक नाम है। जब शिव को वर के रूप में पाने की कामना करते हुए पर्ण यानी पत्ते खाना भी जब उन्होंने छोड़ दिया, निराहार तो वो थी, जब पत्ते खाना भी छोड़ दिया, तब पत्ते खाना छोड़ने यानी पर्ण खाना छोड़ने के बाद उनका नाम पड़ा अपर्णा। अपर्णा वहां तमिलनाडु में शिव की आराधना कर रही हैं। और शिव कहाँ हैं? दक्षिण में खड़े होकर सुदूर उत्तर में स्थित कैलाशपति की आराधना कर रही हैं। यानी शिव उत्तर और दक्षिण को जोड़ रहे हैं।
इसी तरह मथुरा कहाँ है और बेट द्वारिका गुजरात कहाँ है, इसके बावजूद इन दो दिशाओं के भी पार सुदूर इम्फाल तक कृष्ण और उनके मंदिर भारत को जोड़ रहे हैं। इम्फाल में चैतन्य महाप्रभु को भजता मैतेई समुदाय कृष्ण को ही तो पूज रहा है। ये हमारी गौरवशाली परंपराएं हैं, ये ऊंचाई, ये उन्नति, ये ज्ञान क्या बिना मंदिरों के संभव था? अब बात कीजिए जरा समाज के इस संरक्षण और पोषण की भी। राजस्थान में गोगावीर जी का नाम आपने सुना होगा। गोगावीर का मेला लगता है। जिस समय ये मेला भरता है, यानी मेला लगता है, उस समय वहां के घरों में कोई दूध को जमाता नहीं है, क्योंकि वो गोगा जी का प्रसाद होता है। उस समय टनों दूध मंदिर में जाता है और सभी में बांटा जाता है। वहां दूर दूर से लोग आते हैं। उस समय क्षेत्र में पहले पोषण की कोई और व्यवस्था नहीं थी, तो गोगावीर के मंदिर के माध्यम से लोगों के लिए पोषण की ये व्यवस्था हुई होगी। लाल बाग के राजा आपको याद हैं? मुंबई, महाराष्ट्र, मोदक की बात हम सब सुनते हैं। वहां टनों पौष्टिक मेवा मोदक चढ़ते हैं और लोगों में बांटे जाते हैं। जो लोग वैसे सूखे मेवे नहीं खरीद सकते, मोदक तक जिनकी पहुंच नहीं है, उनको लाल बाग के राजा के माध्यम से ये पोषण मिलता है। हमने शंकराचार्य और मंडन मिश्र के बीच हुए शास्त्रार्थ की बातें सुनी हैं। ये बातें, ये शास्त्रार्थ, ये बौद्धिक व्यायाम है। लेकिन हमारे देश में मंदिरों से बहुत सारी व्यायामशालाएं भी जुड़ी हुई हैं। इनमें लोग व्यायाम करते हैं, मल्लयुद्ध करते हैं। कलरई पट्टू भी मंदिरों में ही पला है। हमारे यहाँ कहा भी गया है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। ये जो परंपराएं हैं वो मंदिरों के आंगन से ही तो निकली हैं। बारीकी से देखेंगे तो पाएंगे कि मंदिर हर तरह से संरक्षण करते हैं। समाज ने इसके जो तरीके निकाले हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, मगर काम बहुत बड़ा है। उदाहरण के तौर पर जल्लीकट्टू को लीजिए। जल्लीकट्टू में सांड दौड़ते हैं, उनमें जो जीतता है, जो सबसे तेज है, उसे प्रजनन करवाने के लिए रखा जाता है। अच्छी नस्ल का गोधन हमको मिल सके, इसलिए इस तरह की प्रतिस्पर्धा बनाई गई होंगी। ये परंपरा वहां मंदिरों से ही निकली है। भारतीय समाज के निर्माण में मंदिरों की भूमिका प्राण की तरह है। मंदिरों में ही भारतीय संगीत कला, नृत्य कला, आयुर्वेद, युद्ध कला, वास्तुशिल्प, मूर्ति कला, ये सब पोषित हुए हैं। आप बिना मंदिर के क्या भरतनाट्यम की, ओडिसी की कल्पना कर सकते हैं? भगवान शिव के नटराज स्वरूप को नृत्य और मां सरस्वती को विद्या और संगीत की प्रेरणा माना गया है। धन्वंतरी और चरक जैसे आयुर्वेदाचार्यों की परंपरा, उससे जो चिकित्सा विद्या निकली, उसका प्रसार हम आज भी मंदिरों से जुड़े हुए चिकित्सालयों में देख सकते हैं।
यह प्रक्रिया बहुत पुराने समय से चलती आ रही है। बहुत सारी बातों के बाद फिर बात विशुद्ध पैसे की करते हैं, जो टेंपल इकोनॉमी की बात आज दुनिया कर रही है। नेशनल सैंपल सर्वे का एक आकलन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में तीन दशमलव जीरो दो लाख करोड़ यानी करीब 40 अरब डॉलर का मंदिरों की अर्थव्यवस्था का आकार है। सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी के हिसाब से देखेंगे तो ये करीब करीब ढाई प्रतिशत बैठता है। ये तो छोटा सा एक आकलन भर है, एक, एक नमूना जिसमें सारी चीजें समेटी नहीं गई हैं। मंदिरों के बाहर टिकली बिंदी बेचने वाले लोग, माला गूंथते हुए लोग और मंदिरों के प्रांगण से बाहर भी मंदिरों की अर्थव्यवस्था को आकार देने वाले लोग, बहुत बड़ा ही एक वर्ग है। आप अगर एक छोटा सा उदाहरण आज का देखना चाहें तो राम मंदिर का उदाहरण ले सकते हैं। अयोध्या की जनसंख्या 70 से 80 हजार है, छोटा सा नगर है। इस छोटी सी नगरी ने 22 जनवरी को 25 लाख लोगों को संभाला था। बहुत सारे भंडारे निष्काम भाव से, निस्वार्थ भाव से चल रहे थे। कोई भूखा नहीं था, कोई ऐसा नहीं था जिसके पेट में दाना ना हो, और बहुत सारे ऐसे थे जिनकी जेब में आना नहीं था मगर फिर भी पेट में दाना पहुंचाने का काम इन मंदिरों से ही हो रहा था। देश भर से लोग वहां आ रहे थे लेकिन भूखा कोई नहीं रहा। मंदिर की छाया भूख और संताप को भी हटाती है, थोड़ा उल्लास, एक आस्था, एक विश्वास लेकर आती है और जीवन में साथ-साथ लाती है संयम, जो पैसे के साथ जरूरी है। ऐसे में मंदिरों से कर वसूलने की बात भला कोई सोच भी कैसे सकता है। हिंदू विरोध और वोट बटोरने के पैंतरे एक ओर रखकर मंदिरों की बारीक सामाजिक आर्थिक संरचना और इसके योगदान को समझने की आवश्यकता है। राजनीतिक दल भी एक गहरी सामाजिक दृष्टि विकसित कर सकें तो अच्छा होगा, वरना लोकतंत्र में बुरी चीजों को समाज बुहार ही देता है। इस अंक में इतना ही। शीघ्र मिलेंगे फिर एक नए विषय के साथ।